X Y Z Limited is considering merger with A B C Limited. X Y Z Limited share are currently traded at rupees twenty. तो ए बी सी जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है, जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है वो ए बी सी लिमिटेड के साथ मर्ज होना चाहता है, या फिर यूँ कह लो कि जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है वो ए बी सी लिमिटेड को एक्वायर करना चाहता है। तो एक्वायरर कौन हुआ? एक्वायरर हुआ हमारा एक्स वाई जेड लिमिटेड, ये हमारा एक्वायरर हो गया। और जो एक्वायरर का जो शेयर है ना वो मार्केट में भी बीस रुपये में ट्रेड किया जा रहा है। It has two lakh fifty thousand shares outstanding and its earning after taxes amount to five lakh. जो एक्वायरर है यानी जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है उसके पास अभी ढाई लाख नंबर ऑफ शेयर्स हैं और इसकी जो टोटल अर्निंग्स जो हो रही है आफ्टर टैक्स की वो हो रही है फाइव लाख की। A B C Limited has one lakh twenty five thousand shares outstanding. Its current market price is ten and E A T is one lakh twenty five thousand. जबकि जो ए बी सी लिमिटेड है इसके पास सिर्फ एक लाख पच्चीस हज़ार शेयर्स हैं। इसका जो टोटल अर्निंग्स है वो भी एक लाख पच्चीस पच्चीस हज़ार है और जो इसकी करंट मार्केट प्राइस है वो टेन है। जो करंट मार्केट प्राइस है एक्वायरर कंपनी की वो ट्वेंटी है और जो टारगेट कंपनी की है वो टेन है। The merger will be effected by means of a stock swap exchange. कह रहा है कि एक्सचेंज करके मर्ज मर्जर करना चाहते हैं। एक्सचेंज वाली जो स्कीम होती है ना उसका यूज़ करके मर्जर करना चाहते हैं। मतलब क्या हो, मतलब इसमें Exchange Ratio यूज़ होगा। A B C Limited has agreed to a plan under which X Y Z Limited will offer the current market value of A B C Limited share. तो ए बी सी लिमिटेड एक प्लान के अंडर अग्री हुआ है जिसके मतलब जिसमें ये बोला गया है कि जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है वो ए बी सी लिमिटेड को उसकी करंट मार्केट वैल्यू ऑफर करेगा। मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये कहना चाहता है जो रेलेवेंट फैक्टर है या जो पैरामीटर है वो हम क्या यूज़ करेंगे, वो हम मार्केट प्राइस यूज़ करेंगे, मार्केट प्राइस। तो सबसे पहले रिक्वायरमेंट क्या है, what is the pre merger earnings per share, यानी प्री मर्जर EPS क्या है। तो देखो अभी मर्जर हुआ नहीं है, मर्जर से पहले अगर हम देखें तो अर्निंग आफ्टर टैक्स जो एक्वायर कंपनी है उसकी फाइव लाख है और नंबर ऑफ शेयर ढाई लाख है। तो अगर हम तो EPS का फॉर्मूला क्या होता है, EPS का फॉर्मूला होता है E A T divide by number of shares. तो ई ए टी ये रहा, नंबर ऑफ शेयर्स ये रहा, इन दोनों को डिवाइड कर दो तो आपका EPS जो एक्वायर कंपनी का आएगा वो आएगा टू। इसी तरीके से ए बी सी लिमिटेड का अगर आप निकालोगे तो आपका आएगा वन। तो हमने यहाँ पे जो प्री मर्जर EPS है वो निकाल लिया, एक्वायरर का आ रहा है टू और <clears throat> जो टारगेट आ रहा है उसका वन आ रहा है। फिर आगे बढ़ते हैं, and P E ratios of both the companies, और दोनों कंपनी का ही प्री मर्जर का आपको क्या निकालना है, पीई रेशियो, यानी मर्जर से पहले का दोनों कंपनी का पीई रेशियो निकालना है। तो पीई रेशियो का फॉर्मूला हम सबको पता है, एमपीएस बाई EPS होता है। तो दोनों कंपनी का हमें निकालना है, तो हमने यहाँ पे दोनों कंपनी का नाम लिख दिया, डिवाइड बाय कर दिया उनको। तो एमपीएस कितना है, एक्स वाई जेड का एमपीएस ट्वेंटी है और एबीसी का एमपीएस कितना है, टेन।
EPS कितना आया? EPS अभी हमने निकाला एक्स वाई जेड का टू आ रहा है और एबीसी का कितना आ रहा है? वन। तो टू और वन हमने यहाँ पे डिनोमिनेटर में लिख दिया है। इसको सॉल्व करो तो आपका जो एक्स वाई जेड का जो पीई रेशियो आ रहा है वो टेन और जो एबीसी का आ रहा है वो भी आपका टेन ही आ रहा है। यानी जो प्री मर्जर जो पीई रेशियो है दोनों कंपनीज का एक्वायर और टारगेट का वो सेम है टेन। तो फर्स्ट रिक्वायरमेंट हमारी कंप्लीट हो गई। If A B C limited P E ratio is six point four, अभी तो हमें बताया यहाँ पे कि जो अभी हमने निकाला कितना आ रहा है एबीसी का, एबीसी का टेन आ रहा है। तो कह रहा है कि आप एबीसी के सिक्स पॉइंट फोर मान लो, यानी कोई डाटा में कोई गड़बड़ी हुई होगी, ठीक है, यानी कहीं ना कहीं इन दोनों में किसी ना किसी जो फिगर है उसमें कोई गड़बड़ी है, तभी हमारा टेन आ रहा है। ये कह रहा है कि आपका सिक्स पॉइंट फोर आना चाहिए, तो सिक्स पॉइंट फोर तो तब आएगा जब ये दो फिगर्स में से कोई फिगर चेंज होगी या फिर दोनों की दोनों चेंज हो जाएगी, यानी इन फिगर्स में गड़बड़ी है। What is its current market price, इसका करंट मार्केट प्राइस क्या है? तो मतलब ये हुआ कि इसके मार्केट प्राइस में गड़बड़ी है, तो हम ये एज्यूम करेंगे कि जो इसका मार्केट प्राइस है वो गलत है, हमें इसके मार्केट प्राइस में चेंज करना है। तो, तो सिंपल होता है, देखो जो पीई रेशियो होता है वो इस तरीके से होता है, उसको उसमें से पी रेशियो में से अगर हमें मार्केट प्राइस निकालना है तो हम इस तरीके से कर सकते हैं, पीई को ईपीएस से इंटू कर देंगे तो मार्केट प्राइस हमारा निकल करके आ जाएगा। पी रेशियो कितना, पी रेशियो हमें सिक्स पॉइंट फोर मानना है, तो पी रेशियो हमारा सिक्स पॉइंट फोर है और <clears throat> हमें एमपीएस निकालना है, मतलब EPS हमारा सेम ही रहेगा, EPS में कोई गड़बड़ी नहीं है, तो EPS वन है तो मार्केट प्राइस कितना हो जाएगा, मार्केट प्राइस भी सिक्स पॉइंट फोर आ जाएगा। यानी मार्केट प्राइस जो हमें यहाँ पे डालना था वो सिक्स पॉइंट फोर डालना था, हमने गल, गलती से टेन डाल दिया, ठीक, यानी जो मार्केट का जो डाटा इन्होंने उठा रखा है वो गलत उठा रखा है। अब हमें Exchange Ratio भी निकालनी है, तो Exchange Ratio का फॉर्मूला सबको पता है, relevant factor of target company divided by relevant factor of acquirer company. तो रेलेवेंट फैक्टर टारगेट कंपनी का क्या है, रेलेवेंट फैक्टर तो मार्केट प्राइस होता है, तो यानी टारगेट कंपनी का मार्केट प्राइस क्या है, टारगेट कंपनी है कौन सी, टारगेट कंपनी है एबीसी लिमिटेड, तो हमने निकाला भी एसी एबीसी लिमिटेड का जो मार्केट प्राइस हमने वो भी निकाला, कितना निकाला, सिक्स पॉइंट फोर का, तो यहाँ पे आप डाल दो six point four divide by acquirer company का मार्केट प्राइस क्या हुआ, एक्वायरर कंपनी का मार्केट प्राइस हमें यहाँ पे बता रखा है बीस रुपया, उसमें कोई चेंज नहीं है। जो टारगेट कंपनी है ना उसका जो डाटा था मार्केट प्राइस वाला उसमें गलती थी, और एक्वायर कंपनी के आ, किसी भी डाटा में कोई गलती नहीं, उसको डिवाइड कर दो तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट थ्री टू आपका आंसर आ जाएगा। और अब ये हमसे पूछ रहे हैं what will be X Y Z limited post merger EPS. तो अब हमसे क्या, क्या पूछ रहे हैं, जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है यानी जो एक्वायर कंपनी है इसका Post Merger EPS कितना आएगा। देखो जो प्री मर्जर EPS होता है उसको कैसे निकालते हैं, उसको हम निकालते हैं total earnings divide by total number of shares, इस तरीके से निकाल सकते हैं, या फिर पी रेशियो का जो फॉर्मूला होता है उसकी मदद से निकाल सकते हैं। तो अब हमें क्या निकालना, हमें Post Merger EPS निकालना है। तो Post Merger EPS का फॉर्मूला क्या होता है, ये फॉर्मूला होता है Post Merger EPS का।
जिसमें हम क्या कहते हैं, करते हैं दोनों कंपनीज के जो टोटल अर्निंग्स है ना उसको क्लब कर देते हैं और डेनोमिनेटर में जो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स होते हैं पोस्ट मर्जर के बाद, यानी मर्जर होने के बाद जो टोटल नंबर ऑफ जो शेयर्स होते हैं उसको नीचे रखते हैं। तो टोटल पहले तो अर्निंग्स देख लेते हैं। तो earnings X Y Z limited की कितनी है? Five lakh. A B C limited की कितनी है? एक लाख पच्चीस हज़ार। तो यहाँ पे फाइव लाख एक लाख पच्चीस हज़ार डाल दिया। अब एक्स वाई जेड के नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? ढाई लाख, ढाई लाख डाल दिया। अच्छा, अब जो एक्वायरर कंपनी है यानी जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है वो टारगेट कंपनी यानी ए बी सी लिमिटेड को कितने नंबर ऑफ शेयर इशू करेगा? तो ये तो हमें Exchange Ratio से ही पता चलेगा। तो Exchange Ratio मतलब हमें पहले निकालना पड़ेगा। तो Exchange Ratio है क्या? इसमें कह रहा है कि जो रेलेवेंट फैक्टर है वो क्या होगा। एक मिनट, Exchange Ratio तो हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, अभी हमने नेक्स्ट जो प्रीवियस स्टेप है उसी में तो Exchange Ratio निकालता है। तो Exchange Ratio कितना आ रहा है? Zero point thirty two. तो वन लाख ट्वेंटी, तो अगर एक शेयर के बदले में अगर zero point thirty two shares अगर इशू किए जा रहे हैं और जो ए बी सी लिमिटेड है उसके पास एक लाख पच्चीस हज़ार शेयर है, तो उसको कितने नंबर ऑफ शेयर इशू किए जाएंगे? तो एक लाख पच्चीस हज़ार into zero point thirty two कर दो तो number of shares issued by X Y Z to A B C आ जाएगा। आगे आप इन दोनों को प्लस कर दो तो न्यूमरेटर में प्लस कर दो, डेनोमिनेटर में प्लस कर दो, फिर डिवाइड कर दो, तो आपका आंसर कितना आएगा? आपका आंसर टू पॉइंट वन सिक्स आ जाएगा। यानी जो Post Merger EPS हुआ वो हमारा कितना हुआ? Two point one six. तो दो रिक्वायरमेंट कंप्लीट हो गई। अब थर्ड रिक्वायरमेंट पे हम लोग आते हैं। What should be the Exchange Ratio? यार कितनी बार पूछेगा, अभी तो Exchange Ratio हमने बताया। खैर आगे बढ़ते हैं। If X Y Z limited pre merger and post merger EPS are to be same, मतलब यहाँ पे एक कंडीशन आ गई कि एक कंडीशन डालने के बाद हमसे पूछ रहा है कि अब बताओ Exchange Ratio क्या होगी। कह रहा है कि जो पिछले Exchange Ratio आपने निकाली है वो सब तो ठीक है, लेकिन अगर मैं कंडीशन ये रख दूं कि जो एक्वायरर है वो अपनी जो EPS है ना वो मर्जर के बाद भी सेम रखना चाहता है, यानी जो उसकी जो प्री मर्जर और जो Post Merger EPS है वो सेम है, तब हमें Exchange Ratio आप हमें बताओ। तो इसकी प्री मर्जर EPS क्या है? इसकी जो एक्वायरर है उसकी जो प्री मर्जर EPS है वो कितनी है? हमने निकाला प्री मर्जर EPS, हमने निकाला दो, ये रहा दो, दो हो गया। अच्छा, इस कंडी जब ये कंडीशंस आ जाती है ना उसके बाद जब हमसे Exchange Ratio पूछते हैं तो उसके कुछ स्टेप्स होते हैं, कुछ फॉर्मूला होते हैं। तो सबसे पहले हम क्या निकालते हैं कि एक्वायरर की अगर कोई कंडीशन है तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे कि नंबर ऑफ शेयर्स हम निकालेंगे। क्या निकालेंगे? नंबर ऑफ शेयर्स। तो देखो कि जो पोस्ट मर्जर यानी मर्जर के बाद नंबर ऑफ शेयर्स कितने होने चाहिए हम ये निकालेंगे। तो देखो पोस्ट मर्जर अर्निंग कितनी होगी ये तो हमें पता है, पाँच लाख ये कमाएगा, एक लाख पच्चीस हज़ार ये कमाएगा, यानी टोटल पोस्ट मर्जर अर्निंग छः लाख पच्चीस हज़ार हो जाएगी। अब अगर इसको जो EPS है वो अपनी टू रखनी है, क्या रखनी है? EPS अपनी टू रखनी है, तो नंबर ऑफ शेयर्स हम आराम से निकाल सकते हैं। कैसे? देखो ये total earnings, total earnings divide by EPS करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगी? नंबर ऑफ शेयर्स आ जाएंगे। तो मर्जर के बाद नंबर ऑफ शेयर्स कितने होने चाहिए, तो हम कैसे निकालेंगे कि मर्जर के बाद की पीएस और मर्जर के बाद की टोटल अर्निंग से निकलेगी। तो मर्जर के बाद की टोटल अर्निंग तो हमें पता है छः लाख पच्चीस हज़ार, और मर्जर के बाद की ईपीएस जिसने बोल रखी है कि आपको दो रुपये ही रखनी है। आपको कैसी रखनी है, प्री मर्जर जैसी रखनी है। प्री मर्जर क्या है, प्री मर्जर दो रुपया है, तो यानी पोस्ट मर्जर जो ईपीएस है वो भी हमें दो रुपया रखने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पे भी हम क्या रखेंगे, दो रुपया। तो जो नंबर ऑफ शेयर्स है पोस्ट मर्जर वो कितनी आनी चाहिए, वो तीन लाख बारह हज़ार पाँच सौ पोस्ट मर्जर जो नंबर ऑफ शेयर्स है वो होने चाहिए, ठीक है। और एक्स वाई जेड लिमिटेड के नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, एक्स वाई जेड लिमिटेड के नंबर ऑफ शेयर ढाई लाख हैं, तो यानी बासठ हज़ार पाँच सौ शेयर्स इसे इशू करने होंगे ए बी सी लिमिटेड को। तो यानी ए बी सी लिमिटेड के पास अभी नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, अभी नंबर ऑफ शेयर्स एक लाख पच्चीस हज़ार हैं। तो यानी ये क्या करेगा, ये ए बी सी लिमिटेड के एक लाख पच्चीस हज़ार शेयर्स के बदले कितने शेयर्स इशू करेगा, बासठ हज़ार पाँच सौ शेयर इशू करेगा। तो Exchange Ratio क्या हो जाएगी, तो बासठ हज़ार पाँच सौ डिवाइड बाई एक लाख पच्चीस हज़ार, यानी Exchange Ratio की जीरो पॉइंट फिफ्टी, यानी हर एक शेयर के बदले में ये कितना शेयर इशू करेगा, zero point fifty number of share issue करेगा। तो Exchange Ratio क्या आ गई, Exchange Ratio zero point fifty हो गई। तो हमारी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ये तीनों कंडीशन हमने, ये तीनों जो रिक्वायरमेंट थी हमने कंप्लीट कर ली है, ठीक।